नमस्कार फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त जय कुमार, जो आपके अपने चैनल नो योर स्टॉक्स में आपका स्वागत करता है। फ्रेंड्स, आज हम बात करने जा रहे हैं एक ऐसे टेक्सटाइल कंपनी के बारे में जिसका प्राइस अभी दो रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है और इस कंपनी को Reliance industry it means Mukesh Ambani ने परचेज किया है और उस कंपनी का नाम है sintex industries limited, जो इस समय आपके स्क्रीन पे प्रेजेंट हो रहे हैं। फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता होगा, इस शेयर का प्राइस आज से साल भर पहले नौ रुपए के आसपास ट्रेड कर रहा था और वहां से ये स्टॉक करीब पचहत्तर परसेंट के आसपास टूट चुका है और अभी ये स्टॉक दो रुपए के आसपास ट्रेड कर रहा है और इस कंपनी की ट्रेडिंग 10 फरवरी 2023 से बंद कर दिया है, क्योंकि फ्रेंड्स ये कंपनी एनसीएलटी में गई थी कुछ दिन पहले ही और इसे रिलायंस इंडस्ट्री और assets care and reconstructions enterprises, जिसे शॉर्ट में ACRE के नाम से भी जाना जाता है, ये दोनों मिलकर के इस कंपनी को परचेज किए हैं। तो इसमें जानेंगे कि रिलायंस इंडस्ट्री को इसमें कितने परसेंट हिस्सेदारी मिली है और ACRE को कितने परसेंट हिस्सेदारी मिली है, इसकी भी चर्चा इस वीडियो में हम आपके सामने प्रेजेंट करेंगे और जानेंगे कि क्या वापस से ये स्टॉक Relist होने वाला है और अगर Relist होगी तो किस प्राइस पर Relist होने की उम्मीद यहां दिख रही है, इसकी भी चर्चा हम इसमें करेंगे। इसके अलावा फ्रेंड्स, आपको पता होगा इस कंपनी को रिलायंस इंडस्ट्री और ACRE ने 3650 करोड़ में इस कंपनी को एक्वायर किया है और इस कंपनी के ऊपर वर्तमान में 7000 करोड़ से ऊपर का कर्ज पड़ा हुआ है, जिसकी वजह से इस कंपनी को एनसीएलटी में ले जाया गया और इसे मुकेश अंबानी ने इस कंपनी को परचेज किए हैं। तो फ्रेंड्स, इस डेटा को आप एक बार माइनिंग करें और यहां देखें कि इसमें किसको कितने परसेंट हिस्सेदारी हाथ लगी है। It means Reliance industry की हिस्सेदारी इसमें सिंटेक्स में अब 70% हो गई है, वहीं पे ACRE की हिस्सेदारी 10% हुई है, वहीं पे सिक्योर क्रेडिटर को 20% हिस्सेदारी दी गई है, वहीं पे एग्जिस्टिंग प्रमोटर्स ग्रुप को कोई भी शेयर नहीं दिए गए हैं। It means यहाँ पे नील प्रेजेंट हो रहे हैं। इसके अलावा पब्लिक की बात करेंगे तो पब्लिक को भी यहाँ पे कुछ भी नहीं दिया गया। It means in तीनों ने सारे के सारे शेयर को अपने आप में डिवाइड कर लिए हैं, जिसमें सबसे ज्यादा स्टेक रिलायंस इंडस्ट्री की 70% हो गई है। तो रही बात इस स्टॉक की रिलिस्टिंग कब होगी और कितने पर Relist होने की उम्मीद यहां लग रही है, तो फ्रेंड्स अगर इनके फेस वैल्यू को चेंज किया गया तो डेफिनेटली इनका जो प्राइस है वो आपको पंद्रह रुपए से ऊपर Relist होते हुए आपको दिखेगी। ऐसा नहीं है कि ये स्टॉक Relist नहीं होगी, क्योंकि बहुत लोग ये कह रहे हैं कि इस स्टॉक की रिलिस्टिंग नहीं होगी, लेकिन फ्रेंड्स ये स्टॉक वापस से Relist होने जा रही है और अगर इसके फेस वैल्यू को चेंज किया गया तो डेफिनेटली इसका जो रिलिस्टिंग होगा वो पंद्रह रुपये से ऊपर आपको देखने को अवश्य मिलेगा। तो आप इस स्टॉक में इन्वेस्ट कर सकते हैं।
जब ये स्टॉक Relist होगा तब अगर आपको किस्मत से ये शेयर मिल गया तो डेफिनेटली कुछ ही दिनों में आपका पैसा डबल अवश्य हो जाएगा। लेकिन आप इतना याद रखें, आप सारे के सारे पैसे इसी शेयर में इन्वेस्ट नहीं करेंगे। कुछ शेयर आप इसके परचेज अवश्य करेंगे जब इनका Relist होगा और जो नए प्राइस मार्केट में आएंगे उस प्राइस पे फ्रेंड्स। लेकिन अभी तक कंपनी का कोई भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी नहीं किया गया है कि ये Relist किस डेट को होगी। जैसे ही Relist का डेट आएगा हम आपको वीडियो के माध्यम से इन्फॉर्म अवश्य कर देंगे। तो।